अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। मुझे एक बात देख के बड़ा अफसोस हुआ, डीडी दल्ला जो वीडियो बनाया है अपने बाप के ख़िलाफ़, अपनी बीवी के ख़िलाफ़, अपनी फ़र्स्ट बीवी के ख़िलाफ़, मतलब सबके ख़िलाफ़ जो इसने ये वाली वीडियो बनाया है, तो इसके अंदर वो जो छमिया कैमरा पकड़ के खड़ी है, झूम आउट झूम आउट कर रही है, तो छमिया एक दिन वो आएगा, ये तेरे ऊपर भी वीडियो बनाएगा। तू इतना खुश मत हो, जो तू हंस रही है ना पीछे बैठ के कैमरे के पीछे, तो एक दिन तू रोएंगी भी जैसे फातिमा रो रही थी। तो वेट कर, मकाफाते अमल होता ज़रूर है। घटिया औरत, जब वो आदमी अपने बच्चों का नहीं हुआ, अपने माँ बाप का नहीं हुआ, अपनी बीवी का नहीं हुआ, तुझे कौन सी गलत फहमी है कि वो तेरा हो जाएगा? दूर फिटे मुँह तेरे मनुष्य। बाकी इसने जो बोला है ना कि अली की माँ का फ़ोन आया था, वो उसको ले जाने बोली तो मैंने मना किया नहीं, उसके पेपर चल रहे, पढ़ाई चल रही है, डेढ़ साल का था, तब आपकी गैरत कहाँ थी, ये वो ब्ला ब्ला। अब एक घोंचुए, तू ये बता कि तेरे अंदर गैरत है ना? तू उसको याद दिला रहा है कि तेरे अंदर गैरत कहाँ थी, तेरे में गैरत है? तेरी बेटी कितने साल की है वो छोटी अली, जिसको तू छोड़ के आके छमिया के पास बैठा हुआ है? दूसरों को बोलने से पहले अपने गिरेबान में तो झांक ले, बेशरम दल्ले, हाँ छमिया के दल्ले। तू जो बोल रहा है आयशा को कि तेरे अंदर गैरत नहीं थी, तेरे अंदर है वो गैरत? और जो तूने इतनी सी छोटी सी बच्ची को छोड़ के आके इस धंधे वाली के साथ में रह रहा है, तो तेरी गैरत मर गई है क्या? पहले अपने गिरेबान में झांक। और ये जो तू झूठे झूठे इल्ज़ाम लगाता है ना आयशा के ऊपर, तू चली गई थी, तू पसंद कर ली थी, तू भाग गई थी, तो ये सारे इल्ज़ाम झूठे हैं। आज तक के इसका कोई प्रूफ नहीं आया। और जो तू हमेशा डायलॉग मारता है ना, मैं तो प्रूफ लाता हूँ, प्रूफ लाता हूँ, आज तक के कोई प्रूफ तूने नहीं लेकर आया। हाँ तेरे सारे प्रूफ आ गए, जो जो बातें आयशा ने बोली थी ना, सारी बातें सच्ची साबित हुई कि तू ठरकी था, तेरे इतने सारे अफेयर थे, तू औरतों के रिलेशन में था, तू शराब पीता है, तू अय्याश औरत है, तू अपनी बीवियों को तकलीफ़ देता है, तू बच्चों की परवाह नहीं करता है, तू काम धंधा नहीं करता है, तू गिरा हुआ और घटिया आदमी है। और ये सारी बातें सच्ची साबित हुई, जो कि आयशा ने एक वीडियो बना के ये सारी बातें बताई थी, और वो वीडियो तेरी यारनी पिटारा ने डिलीट करवा दी थी। समझ आई दल्ले? और ये जो इसने आयशा के ऊपर कहानी सुनाया है ना, प्यार हो गया था, भाग गई थी, बच्चों की परवाह नहीं की थी, मेरे को लगता है तू चुबीना की कहानी सुना रहा है ना, ऐसे ही ना जैसे वो भगोड़न, अब अपनी भगोड़नपन की जो तूने इसकी कहानी सुनाया था, आज उसने सच्ची साबित की वो कहानी को, तो तू ज़रूर अपनी माँ की कहानी सुना रहा है, क्योंकि आयशा की कहानी तो ये है ही नहीं। रही बात के दस साल मैंने संभाला, उसके बाद तुझे याद आई है, तो उल्लू के पट्टे तूने दस साल नहीं संभाला।
ठीक है। तेरी माँ ने, तेरी बहन ने, तेरी बीवी ने मिलके उसको संभाले, तूने तो सिर्फ और सिर्फ उससे काम निकलवाया, अपने दूसरे बच्चे पैदा करते करके उससे बच्चे संभलवाया, सब्जी लेकर आ, ये लेके आ, वो लेके आ, उसको मारते रहे तुम लोग, तेरी बीवी जुलूम करती थी और तू देखते रहता था। ऐसे तुम लोगों ने इसको इतना बड़ा किया जो कि दिखता है कि वो सहमा हुआ रहता है और तेरे बच्चे Babar के बच्चे एकदम खुले हुए रहते हैं। तो तेरी औकात में रहे, दस साल तूने संभाला, बल्कि ये बोल कि दस साल अली ने तुझे संभाला, उसके नाम पे तू छोटी बाजी से इससे उससे सबसे पैसे लेता रहा और तेरा घर अली के नाम पे चलता था। तो औकात देख, तू संभालेगा अली को, गधा कहीं का। बाकी इसका ये वाला डायलॉग कि आयशा के पास जाके बच्चा बिगड़ जाता है। अच्छा फातिमा बोल रही है बच्चा इधर बिगड़ रहा है, ये बोल रहा है आयशा के पास जाके बिगड़ जाता है। हंसी आई है मुझे इसकी ये वाले डायलॉग पे। बाकी तेरे बच्चों की तरबियत तेरे घर पे रह के तो बहुत अच्छी हो रही है, नहीं? तेरे छोटी छोटी जो दो बेटियां हैं वो बीमार पड़ी हुई है, क्यों? क्योंकि उन लोगों ने तेरी रील देख ली है कि तू तेरी छमिया के साथ में कैसे रंगरीलियाँ मना रहा है, तो कितनी अच्छी तरबियत हो रही है ना तेरे बच्चों की। वहाँ जाके अली बिगड़ जाएगा, जो कि उसके दूसरे जो बच्चे हैं उसकी सौतन के, उन लोगों के अंदर इतना मैनर्स है, इतने अच्छे बच्चे हैं, लेकिन तेरा बेटा बिगड़ जाएगा। वाह वाह वाह, बड़ी अच्छी बातें किया। और जो तेरे घर में बच्चे पल रहे हैं उनको देखो ज़रा, वो बड़े सुधरे हुए हैं ना, कि देख रहे हैं मोबाइल में दिख रहा है अब्बा है तो लैला के साथ में गुलछर्रे उड़ा रहे, दादी है तो मजनू के साथ में गुलछर्रे उड़ा रही है। क्या मस्त उन लोगों की तरबियत हो रही है, क्या देख देख के बड़े हो रहे हैं। सोचो बड़े होने के बाद में इनका वो बोलते हैं ना आने वाला कल कितना अच्छा है ना, क्या देख के बड़े हो रहे हैं। तो यहाँ पे बड़े सुधरे रहेंगे बच्चे, आयशा के पास जाके बिगड़ जाएगा। ये मुंह और मसूर की दाल, बात करने के लिए शर्म भी नहीं आती है। अरे घटिया फैमिली है तुम लोग, घटिया जी। इसका नेक्स्ट डायलॉग कि तुम्हें खाली एक रोटी तो देनी थी अली को, फातिमा तुमने इतनी, तुमने ये है बेकार माँ हो कि तुमने एक रोटी तक के नहीं दी। सारा कुछ तो मैं करता हूँ, मैं पैसे लगाता हूँ, मैं सारा कुछ करता हूँ, तुम्हें सिर्फ एक रोटी तो देनी थी। अबे पैसा तो कोई भी लगा सकता है, जैसे इतना बड़ा हुआ ना अली तो लोग पैसा ही तो लगा रहे थे ना, तभी तो इतना बड़ा हुआ। रोटी देना, कपड़े लत्ते, पढ़ाई टाइम पे उठाना, भेजना, बुलाना, नहलाना, खिलाना, वो मेन होता है, ठीक है। तो ये तेरे जो फटे पुराने डायलॉग है ना कि मैं सारा कुछ कर रहा हूँ, तो ऐसे नहीं होता है, ठीक है। बाकी तूने ये जो डायलॉग और एक मारा है ना कि मेरे बच्चों के साथ में तुम ऐसे ना इंसाफ़ी नहीं कर सकती फातिमा, मुझे सच में हंसी आई तेरे ये डायलॉग पे। तेरे बच्चों के साथ में तो तूने खुद ने ना इंसाफ़ी किया, हुँ? बच्चों का हक मार के छोड़ के उनको तू जाके छमिया के पास बैठा हुआ है, वो उसकी जो छमिया की बेटी है उसको तू बाप का प्यार दे रहा है और तेरे बच्चे बाप के प्यार के लिए तरस रहे हैं।
इसके उसके पीछे पीछे घूम रहे हैं, जैसे Babar के पीछे तो कभी दादा के पीछे। उनको तो तू खुद उनका हक नहीं दे रहा है, तू आके फातिमा को बोल रहा है कि तूने मेरे बच्चों के साथ में नाइंसाफ़ी मत करना। अले ले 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 ले, इतना ही तू बच्चों के ऊपर इंसाफ पसंद है ना, तो जा अपने बच्चों के पास रहे, दल्ले बाजारू आदमी। बाकी फातिमा को ये भी बोला कि मुझे पता है तुझे घर के किस चीज़ की आग लगी हुई है, तू चाहती थी कि घर तेरे और अली के नाम पे मैं ना करता और सिर्फ़ और सिर्फ तेरे नाम पे करता, तो वो मेरी औलाद है तो मैं मेरी औलाद के नाम पे तो घर करूँगा। क्यों, तूने तो बोला था कि गांव वाला घर मैं अली के नाम पे करूँगा, ये वाला घर मैं फातिमा के नाम पे करूँगा, जो कि तेरे बाप की जागीर है, दोनों घर है ना। ये डायलॉग तूने मारा था, तो फिर एक ही घर दोनों के नाम पे क्यों कर दिया? और रही बात के फातिमा को इस चीज़ की आग लगी हुई है, फातिमा बड़ा कैमरा पकड़ पकड़ के इसके रिएक्शन वीडियो बनाती थी ना, जैसे छमिया बना रही है, बड़ा ते कोई अपना जानू मानू लगता था। देख ले तेरी आग गिनवा रहा है वो कि कहाँ कहाँ तुझे कैसी कैसी आग लगी है। इसको बोलते हैं मकाफाते अमल। और छमिया ये डायलॉग है ना कान में है ना अपने डाल के ताला लगा के रख, कल तेरे लिए भी यही सारे डायलॉग ये मारेगा। बेशर्मो घटिया औरतें।
तुम्हें इस चीज़ों का जिक्र इल्म नहीं था या इन चीज़ों का पता नहीं था? खुदा के खौफ से डरो, आगे दो बेटियां भी हैं तुम्हारी, ठीक है?
अच्छा ये जो दल्ला है ना, ये एक तो नशे में है, शराब पी के रखा है, इसकी बातों से साफ नज़र आ रहा है कि नशे में है। दूसरा अपनी ही बेटियों को कोस रहा है, उसको बोल रहा है कि तेरे आगे दो बेटियां भी है, देख लो। ये है बाप जो उसको सिखा रहा है कि अपने बच्चों की तरबियत कैसे करनी है, अपना फ़र्ज़ कैसे निभाना है, बच्चों के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करनी है। ये जो फातिमा के ऊपर सारी बातें कर रहा है, इसके मुंह से अपनी ही बेटियों के लिए क्या निकला कि जो तुम अली के साथ में कर रही हो तो अल्लाह ने तुम्हारे आगे दो बेटियां दिया है। अबे गधे उल्लू के पट्ठे, वो दो बेटियां तेरी भी तो है। मतलब तू ये चाहता है कि उसकी बेटियों के आगे आए? मतलब अस्तगफिरुल्लाह, क्या भूत चढ़ाई है छमिया, कौन सा ऐसा क्या क्या पिला दिए तूने इसको घोल के, जो बाप के लिए, बीवी के लिए, बच्चों के लिए, सबके लिए इतना गंदा बोल रहा है ये, और तेरे लिए इसके मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकलता। ऐसा ना हो कि dd मर जाए फिर सबके कांटे ख़त्म। छमिया तू फिर से बेवा और रोने धोने बैठ जाना ज़िंदगी भर के लिए। वैसे ऐसे आदमी को तो मर ही जाना चाहिए, चुल्लू भर पानी में बल्कि डूब के मर जाना चाहिए, इतना घटिया आदमी। वैसे पूरा चुबीना पे गया है ना ये, मैं मानती हूँ अकबर की औलाद है कि नहीं है आज तक के इसने प्रूफ नहीं किया, बाकी हाँ चुबीना की औलाद तो पक्का है ये, चुबीना के ही पेट में ये नौ महीना रहा है, इतना घटिया चुबीना की औलाद हो सकती है। अच्छा ये फातिमा को खूब सारी बातें बातें सुनाया, सब कुछ किया, और फिर इसने ये भी बोला कि तू नहीं रखेंगी, मत रख, तू तो ऐसी औरत है, तू तो वैसी औरत है, अली को सनिया संभालेंगी। तो सारा गेम समझ में आया आप लोगों को। क्या हुआ पता है?
इतने दिन में ऐसा फातिमा ने कोई वीडियो नहीं बनाई है ना। अच्छा चलो पूरा गेम आप लोगों को मैं समझाती हूँ कि इसको जाहिर सी बात है कि अली को तो फातिमा शुरू से ही पसंद नहीं करती है, उसको अपने पास रखना नहीं चाहती है और दो बच्चे वो ऑलरेडी संभाल रही है जो उसके खुद के है, तो जाहिर सी बात है अली उसका होता तो वो उसको भी दूर ना करती। अब बार बार वो अली को लेके ही इससे बात करती है कि अली को तुम संभालो, अली तुम्हारी जिम्मेदारी है, ये है वो है। तो इन लोगों ने आपस में डिसाइड कर लिए होंगे कि तुम ऐसी ऐसी वीडियो बनाना, फिर वो आएंगी लेके जाएंगी, इसको भी बोल दिए तुम आके लेके चली जाना, फिर मैं सनिया को उल्लू बना के सनिया के गले में अली को डाल दूंगा और अली यहाँ पे नौकरों वाला काम भी करेगा, मेरा कैमरा भी पकड़ेगा और अली की जान भी, मतलब फातिमा की जान भी अली से छूट जाएंगी। आप लोग यहाँ पे ये गौर करो, इतने दिन में फातिमा ने कोई वीडियो नहीं बनाई, अली को लेके जाओ बोल के पहली बार वीडियो बनाई थी, सबने उसको इतना ट्रोल किए कि उसको समझ आ गई कि मैं तो यहाँ पे गलत साबित हो रही हूँ, लेकिन जाहिर सी बात है ना, उसको छुड़ाना है भाई जान। अब उसने क्या करी, जिस दिन बच्चों की स्कूल की छुट्टी हुई है, पड़ी है दस दिन की, मेरे ख्याल से कुछ छुट्टी मिली है इन लोगों को, तो जिस दिन स्कूल की छुट्टी पड़ी है वही दिन उसने वीडियो बनाई, उसके बल्कि एक दिन पहले ही उसने वीडियो बनाई और छुट्टी जिस दिन पड़ी है वही दिन आयशा आई और उसको लेके चली गई। उसके बाद में अब dd ने बोल दिया है कि वो सनिया के पास रहेंगी, मतलब रहेगा, मतलब कि स्कूल का खाड़ा भी नहीं हुआ, स्कूल की कोई बर्बादी भी नहीं हुई, एकदम टाइम पे वो आके लेके गई है। अब उन लोग वहाँ से इसको लाके छमिया के गले में डाल देंगे। तो ये सारा प्री प्लान हुआ है। आप लोग अगर छुट्टी को और फातिमा की वीडियो को और dd की इन बातों को अगर देखोगे ना तो सारा प्लानिंग है ना समझ में आ रही है कि उसको सनिया के पास में ला, लाना था, इसके लिए ये सारा कुछ ड्रामा हुआ है। तो ये इसके अंदर सब मिले हुए सिवाय छमिया के। बाकी dd दल्ले तेरा ये डायलॉग कि मैं अली को संभालूंगा, अपने पास रखूंगा, तो फिर ये छमिया के बाद में जो आएंगी फिर तू उधर भाग जाएगा, फिर छमिया अली को भगा देंगी, फिर तू बोलना कि मैं अपने पास रखूंगा, मैं संभालूंगा। अबे तू इतना ही अगर बच्चों को संभालने वाला रहता ना तो ये मुंह काला करके तू बच्चों को ऐसे छोड़ के नहीं आता, चाहे फिर वो अली हो, फादिया हो या दुआ हो, बेशरम कहीं के। और देखो ना, इसको अली से खाली प्यार है, फादिया और दुआ से नहीं है, जबकि इसको अच्छे से पता है कि अली के नाम पे इनको पैसे मिलते हैं, अली के लिए इनको बहुत फ़ायदा होता है अली से, इसके लिए ये मरे जा रहा है कि अली को मैं छमिया के पास रखूँगा। जाहिर सी बात है ना, फ़ायदा है इसके लिए, वरना बाप वाला दिल होता तो वो दो बच्चों के लिए भी धड़कता ना। तो यहाँ पे उल्लू तो ना तुम लोग किसी और को बनाओ। तालियां तो मैंने जब बजाई जब इसने ये बोला ना कि तुमको शर्म आनी चाहिए औरतों पे बात करते हुए। वाह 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 वाह, देखो तो कौन बोल रहा है कि औरतों पे बात करते हुए शर्म आनी चाहिए, जो खुद रोज बैठ के औरतों पे बात करता है अपनी मामी को कुत्ती बोलता है, दूसरी औरतों को बोलता है आजा तुझे ठंडा करूं, अपनी बीवी को घटिया और पता नहीं क्या क्या बोलता है। अपनी माँ के भगोड़ेपन की कहानी सुनाया, अपनी बहन के भगोड़ेपन की और अफेयर की कहानी सुनाया, अपनी मामी की अबॉर्शन की कहानी सुनाया, बेवजह का सलमा को इतना दो साल तक के ट्रोल किया। जो सिर्फ और सिर्फ औरतों पे ही बात करता है वो अपने बाप को चैलेंज कर रहा है कि मर्द है ना तो मर्द के मुंह लग। अबे ये तो तू तेरे ऊपर रख के सोच कि तू मर्द है क्या, तू कभी मर्दों के मुंह लगता है? कोई भी आदमी ने एक वीडियो इसके ऊपर बना दिया ना तो इसकी तो सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती है। दो साल से आप लोग देख ही रहे हो, सिर्फ और सिर्फ औरतों के ऊपर खुसरानुमा आदमी भौंकता है और बाप को बोल रहा है कि मर्द है तो औरतों पे बात मत कर, मुझसे बात कर, दूर फिटे मुंह तेरे। अच्छा, इसका बाप ना दो तीन दिन से अपनी बहू फातिमा के फेवर में वीडियो बना रहा है, तो सितारा के सपोर्टर उसको सपोर्ट कर रहे हैं, बड़ा अप्रिशिएट कर रहे हैं, ऑडियंस भी उसको अप्रिशिएट कर रही है। तो इसने सोचा क्यों ना मैं उसकी ऑडियंस को भड़काऊं, तो इसने बोल दिया कि सितारा के पल्लू में पड़े रहते हो, अपना कुछ करो, उसके अंदर घमंड आ गया है, ये सब हमारा बाप हमें बोलता था। मतलब सोचो कि कितना घटिया आदमी है, अपने बाप के बारे में कहानियाँ बना रहा है या सच्चाई है जो भी है, लेकिन देखो कैसे अपने बाप को ला के यहाँ पे जलील कर रहा है, कुत्तों कुत्तों के मुंह में डाल रहा है कि मेरे बाप को बैठ के ट्रोल करो, उसको भगाओ। मतलब कि हद होती है। आप लोगों को याद है एक बार ये फरिया का जो भाई है उसके लिए और फरिया के लिए वीडियो बनाया था और बोला था तुम लोग तो अपने बाप की इज्जत ही नहीं करते हो। तो डीडी दल्ले दूसरों के ऊपर तो तू बड़ा उंगली उठाता है। और इसने याद है मतलब कितनी गंदी वीडियो बनाया था और बोला था तुम लोग अपने बाप को ऐसे बुलाते हो, वैसे करते हो, तुम लोग अपने बाप की इज्जत नहीं करते हो, तुम्हारे बाप को तुम लोग पैसा नहीं देते हो, ये करते हो वो करते हो। तो वो सारी बातें आज इसके ऊपर कहाँ गई भाई? तू तो बड़ा नाम रख रहा था, वो फरिया के भाई का नाम नहीं याद है मुझे, उसके ऊपर तूने वीडियो बनाया था तो तू उसको बड़ा ही ट्रोल कर रहा था कि बाप की इज्जत नहीं करता है वो। तो तू कितनी इज्जत करता है अपने बाप की? छमिया के लिए तू अपने बाप को एक्सपोज कर रहा है यहाँ पे बैठ के। वाह भाई वाह, इसको बोलते हैं मकाफात अमल। बाकी भाई नमक की भी इसने बात किया है कि किसी का नमक खाते हैं ना तो थोड़ा सी लिहाज कर लेते हैं, शर्म हया कर लेते हैं। अपने बाप को बोल रहा है, जबकि ये नमक हराम सलमा के घर का नमक खा के आया है, सितारा के घर का नमक खाया है, उसकी माँ का नमक खाया है, और किया क्या है इसने आप लोगों ने तो देखा होगा, बताने की ज़रूरत ही नहीं है। सलमा को गाली, सितारा को गाली, उसकी माँ को गाली, गोचू को गाली, सबको गालियाँ दे चुका है। और ये नमक का फ़र्ज अदा कैसे करते हैं वो याद दिला रहा है। वाह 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 वाह। बाकी इसने जो ये वाली पोल पट्टियाँ खोला है ना कि एक लड़की पठानी जो मेरे पीछे आई हुई थी मेरे से निकाह करने के लिए, तो मैंने मना कर दिया कि मुझे शादी नहीं करनी है। ये बात आप लोगों को याद होगा, थोड़े दिन पहले भी वाईटी पे आई थी, लेकिन इन लोगों ने इसके ऊपर से कुछ भी नहीं बोले थे। और आज इसने अपने मुंह से कबूल किया कि हाँ कोई लड़की आई थी। और आप लोग यकीन नहीं करोगे, दोनों बाप बेटे ने उसका यूज़ किए, मतलब जिस्मानी यूज़ किए थे। और उसके बाद में उसका सारा जितना भी ज्वेलरी थी, ग्यारह तोला मेरे ख्याल से कुछ थी, वो छीन लिए थे। और वो छीन के रुबीना ने खा गई, वो सारी चीज़ें रुबीना ने ले ली। और फिर बाद में उसको वन टू का फोर इन लोगों ने कर दिए थे। अब वो कहाँ गई, क्या हुआ उसका, वो फिर बाद में कुछ भी पता नहीं चला। तो ये बात हकीकत है। और ये बात देखो कि ये बोलता था ना कि मैं बहुत शरीफ हूँ, मैं तो लड़की बाज नहीं हूँ, मैं बहुत सीधा हूँ। तो देख लो कि वो कोई लड़की इसके पीछे ऐसे ही आ गई कि तू मेरे से निकाह कर ले। ये जो बातें मैं बताती थी आप लोगों को कि ये लड़की बाज आदमी है, पहले अफेयर में फंसाता है, पैसा सोना सब लूट लेता है, उन लोगों के साथ में गलत काम करता है और फिर शादी का टाइम आता है तो ये इस तरह से उनको डरा धमका के भगा देता है। ये बात आज इसने अपने ही मुंह से कबूल कर ली कि कोई लड़की इसके पीछे निकाह करने के लिए आई थी और इसने मना कर दिया था। और उसका सोना वगैरह सब छीन के इसकी इज्जत लूट के, दोनों बाप बेटे ने इज्जत लूटी, पहले बेटे ने लूटा, फिर मैंने ये सुनी थी कि वो बदला लेने के लिए इसके बाप से निकाह करने को तैयार हो गई थी। फिर बाप ने निकाह किया, उसने उसकी इज्जत से खूब खेला, चाचू अनवर ने उसकी इज्जत से खूब खेला। उसके बाद में वो लड़की कहाँ गई वो अल्लाह को पता, वो है भी दुनिया में या नहीं है, इन लोगों ने उसका काम बजा दिए, वो आज तक के नहीं पता चला। लेकिन ये पूरी स्टोरी पता थी और आप लोगों को याद होगा ये स्टोरी वाईटी पे आई भी थी। तो देख लो कितने क्रिमिनल और कितने घटिया लोग हैं लोग, जो ये लोग इतने अच्छे बनते हैं ना कि हम लोग तो बहुत अच्छी फैमिली से है, हमने कभी कोई मतलब क्रिमिनली क्रिमिनल जैसा काम नहीं किए हैं। तो आप लोग देख लो जो सारी बातें मैं बताती थी ना, वो सारी बातें इनके ही मुंह से कबूल हुई है, इनके ही मुंह से सारी की सारी बातें वाईटी पे आ रही है। इसको बोलते हैं कि ऊपर वाले के घर देर है अंधेर नहीं। वही छोटे हो बड़े हो बूढ़े हो या जो गुजर गए हैं वो हो, किसी की भी अच्छी इमेज निकल के नहीं आ रही है। किसी ना किसी का कुछ ना कुछ गंदे से गंदा आ, सामने आ ही जाता है। और अभी तो ये भी पता चला जो चाचू इसके अकबर चाचू है, जो इसका बाप है, उसकी अभी कुछ दिन पहले भी किसी से निकाह हुई थी। फिर दो निकाह तो छमिया लोग के साथ में मिल के जो हुआ वो देख लो आप लोग। मतलब कि ये क्या चल रहा है भाई। और ये जिस तरह से बेशरम बोल रहा है कि आप ऐसा क्या करते हो जो बीवियां भाग जाती है, तो क्या पता निकाह होता है कि नहीं होता है, कुछ दिन के लिए लेके आता होगा फिर छोड़ देता होगा। तो निकाह को तुम लोग बीच में मत लेकर आओ, ये बोलो कि तुम लोग अय्याशियाँ कर रहे हो, लड़कियाँ खरीद के लाते हो, उनको यूज़ करते हो फिर भगा देते हो। ये सारा कुछ तुम लोगों की फैमिली में गंद चल रहा है। और तूने भी ऐसे बहुत सारी लड़कियों को यूज़ किया है, जो तूने बोला है ना कि मैंने निकाह करने से मना कर दिया था, तो तू वही कर रहा था, तू उसको आर बना के अपने पास रखा था, लेकिन जब निकाह की बात आई तो तूने उसको छोड़ दिया और फिर तेरे बाप ने निकाह कर लिया और वो बावली ने भी बदला लेने के चक्कर में निकाह की, लेकिन उसका खुद का ही तुम लोगों ने बैंड बजा दिए। तो देख लो आप लोग कितनी गंदी फैमिली है, तोबा तोबा, मैंने पूरी वाईटी पे इतनी गंदी फैमिली नहीं देखी और पूरी ज़िंदगी में नहीं देखी।
खैर चले इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।